हेलो एवरिवन, माई नेम इस चंदन सिंग और इंगलिस ट्रेनर गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने जा रहा हूं कि मैड एट का इस्तिमाल हम कहां पर करते हैं जी या दोस्तो, मैड एट अगर आप इंगलिस मोविस देखेंगे तो उसमें भी मैड एट का इस्तमाल करते हैं और ये American English और गारा में तो चलता ही है MAD AT यहाँ भी लोग बोलने लगे है MAD AT तो इसका इस्तमाल किस situation में करेंगे देखते हैं दोस्तों Guys, MAD AT यानि कि Very Angry या Annoyed आप किसी पर बहुत ज़ादा गुसा है किसी से बहुत नाराज है आप बहुत गुस्से में है आप मतलब किसी के परती आपका गुस्सा बहुत ज़ादा है वहाँ पर उस situation में informal English में यह formal बिल्कुल भी नहीं है MAD का इस्तमाल किया जाता है और AT लगाकर उस बंदे का जिक्र होता है जिससे आप नाराज है जिससे आप गुस्से में है तो यह informal है formal नहीं है अब बहुत सारे informal जो slang से हो चलते हैं words चलते हैं expression चलते हैं तो MAD AT भी आप use कर सकते हैं और नहीं use करना है तो कम से कम सीख लीजी कि अगर आपको English movies देखें और उसमें MAD AT आजा है तो आप समझ से कि अच्छा इसका यह मतलब है क्योंकि आज लोग GOTA, WANA, GONA सब कुछ बोलते ही है तो सब तो use हो ही रहा है दोस्तो तो MAD AT भी सीखिया गैस sentence है कि I AM MAD AT YOU तो I AM MAD AT YOU का मतलब है कि मैं तुमसे नाराज हूँ तुम पर मैं गुसा हूँ यानि कि कुछ तो तुमने ऐसा किया है जो मुझे पसंद नहीं आया है तो I AM ANNOYED WITH YOU यानि कि MAD AT YOU एक और देखे She is MAD AT ME Simple है She is MAD AT ME यानि कि वो मुझसे नाराज है मुझ पर गुसा है She is very angry तो यह ऐसे समझी है Very angry Don't be MAD AT ME आप कह सकते कि Please don't be MAD AT ME Please मुझसे नाराज मत रहो Please don't be MAD AT ME मुझसे गुसा मत रहो ये एक और है Are you MAD AT ME क्या तुम मुझसे नाराज हो क्या तुम मुझसे गुसा हो Are you MAD AT ME I think they are MAD AT US मुझे लगता है कि वो लोग हम पर गुसा है हमसे नाराज है MAD AT Spoken English में बड़े इत्मिनान से आप बोलिए Are you MAD AT ME क्या तुम मुझसे नाराज हो Please don't be MAD AT ME मुझसे नाराज मत रहो तो छोटा सा वीडियो है अगर आप ये पहले से जानते है ठीक है नहीं जानते हैं तो इसका इस्तिमाल कर सकते हैं दोस्तों तो आज के लिए बस इतना है मिलते हैं अगले वीडियो में Till then take care Keep practicing and have fun अगर आप चाहें तो इसका एक screenshot ले सकते हैं Thank you guys